Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार everyone, I welcome you all on the behalf of Study IQ IAS. मैं आप सभी का study I Q IAS के टीम के तरफ से हार्दिक स्वागत करता हूँ एक बहुत ही अनोखे सेशन में एंड एक बहुत ही पावन अवसर पर। आज मैं और आप मिलके सेलिब्रेट कर रहे हैं भारत का इंडिपेंडेंस डे। गाइस, जो हमारी पावन भूमि है, जो हमारी भारत की सभ्यता है, इस भूमि ने, इस सभ्यता ने बहुत दशकों से, बहुत सालों से कितने ठोकरें झेली है, कितने अटैक्स देखे हैं, कितने दशक बदलते हुए, कितने सदियां, कितने दौर बदलते हुए देखे हैं, बट आज भी हमारी ये पावन भूमि, हमारी ये पावन धरती फक्र से खड़ी है कि बस हमें वो पंख मिल गए हैं कि हम अभी आसमान की ऊंचाइयों को लांघ सकते हैं। तो guys, I wish you all a very very happy Independence Day and मैं चाहूँगा कि आज आप और मैं मिलके एक प्रतिज्ञा करें कि हाँ, आज से हम हमारे सोच से भी आज़ाद हैं। Because अगर आप सोच से आज़ाद हैं तो आप इरादे आपके मजबूत रहेंगे एंड अगर आपके इरादे मजबूत हो तो फिर क्या ही माउंट एवरेस्ट, फिर क्या ही सोलर सिस्टम, क्या ही यूनिवर्स, सब कुछ आपके काबू में रहेगा। तो इसी पॉजिटिव थॉट से हम आज का ये अनोखा सेशन शुरू करते हैं जो मैं खास आपके लिए ला रहा हूँ। एंड इस सेशन का नाम है कि how can geography make your thinking independent, कि ज्योग्राफी आपको कैसे सोच से आज़ाद कर सकती है। आपको अगर ज्योग्राफी का नॉलेज रहे तो आप कैसे दुनिया से दो कदम आगे रह सकते हैं एंड कैसे आप बेसिकली इस नॉलेज को यूज़ करके, इस डिसिप्लिन को यूज़ करके आप बाकी कॉम्पिटिटर्स से, because ultimately जो सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन है it's a game of competition, तो आपको अगर नंबर वन रहना है तो आपको कंपटीशन में भी आगे रहना पड़ेगा। तो कैसे आपको ज्योग्राफी हेल्प करेगी in winning that competition, okay, because जो हिस्ट्री रही है इस दुनिया की, जो हिस्ट्री रही है हमारी भारत की, वो काफ़ी कुछ ज्योग्राफी से लिंक्ड रही है। एंड जो वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट वॉर्स है, जो फिलहाल जियोपॉलिटिक्स चल रहा है, वो भी सब कुछ ज्योग्राफी से लिंक्ड होता है। तो इस सेशन में हम लोग यही जानेंगे कि कैसे आप ज्योग्राफी का नॉलेज यूज करके आपकी सोच को आप इंडिपेंडेंट बना सकते हैं एंड कैसे उस सोच को इंडिपेंडेंट बना के आप ब्यूटीफुल आंसर्स लिख सकते हैं। एंड गाइज, आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी शेयर करना चाहूँगा। अगर आप मेरे साथ, myself Pritesh Maturkar, the lead optional faculty at Study IQ IAS, अगर आप मेरे साथ वर्ल्ड टूर पे जाना चाहेंगे, अगर आप मेरे साथ Geography Optional पढ़ना पसंद करेंगे तो प्लीज़ आप मेरा कोड यूज़ कीजिए PM live. Study I Q I S is celebrating आज़ादी का अमृत महोत्सव, तो अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे तो आप मात्र 12,999 रुपीज़ में मेरे साथ ऑप्शनल पढ़ पाएंगे। And this batch is starting from twenty first of August sharp at 1 PM.
If you use this code, you and me will go on a new journey. You and me will fathom the, the deepest points on earth, the highest points in the sky, and the untamed and the unmatched corners of the cosmos. तो हम लोग सारी दुनिया, सारे संसार की टूर पे जाएंगे एंड धीरे धीरे हम सारी चीज़ों को काबू करेंगे। So I sincerely pray that each and every one of you, those who are watching me right now live, आप प्लीज़ इस क्लोज में एनरोल करेंगे एंड आप और मैं मिलके इस जर्नी पे आगे बढ़ेंगे। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन के बारे में। सो, आज का जो सेशन है, ये सेशन काफ़ी अनोखा है बिकॉज इसमें आपको बहुत सारी नई नई चीज़ें सीखने को मिलेगी एंड मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ज्योग्राफी का नॉलेज यूज़ करके आप चीज़ों को समझ सकते हैं, कैसे आप इस दुनिया का मॉरल फैब्रिक समझ पाएंगे एंड कैसे आप काबू कर पाएंगे आपके थिंकिंग को। ओके, तो गाइस, अगर मैं आपको एक ब्रीफ हिस्ट्री पेंट करूं कि कैसे हमारी दुनिया शेप हुई है, I am not talking geographically but I am talking in the sense of human settlement, कि कैसे इंसान का जन्म हुआ, कैसे इंसान धीरे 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 आगे बढ़ा एंड इसमें ज्योग्राफी का क्या हाथ था। Okay, so guys, if I tell you कि हमें सबसे पहली सिविलाइजेशन कहाँ मिलती है दुनिया की, where do we find the earliest civilizations of the earth, तो आप ये जो देख रहे हैं जनाब, ये है हमारे दुनिया का नक्शा। तो अगर मैं आपको इसमें बताऊं कि जो दुनिया की सबसे पहली सिविलाइजेशन रही है वो कहाँ पे रही है, तो वो यहाँ पे रही है guys. Okay, so this is called as Mesopotamia. Okay, this is called as Mesopotamia. Okay, ये जो आप देख रहे हैं ये एरिया, इसे हम लोग कहते हैं मेसोपोटामिया, मेसोपोटामिया। ओके, सो मेसोपोटामिया में यहाँ पे आपको दो नदी दिखेंगी। Okay, you have two rivers, you have rivers called as Euphrates and Tigris. आपके पास दो नदियां हैं, एक नदी का नाम है यूफ्रेटस एंड दूसरे नदी का नाम है टिग्रिस एंड दूसरे नदी का नाम है टिग्रिस। ओके, टिग्रिस। सो ये दो नदियों के बीच में आपको मिलती है दुनिया की पहली सबसे बड़ी सभ्यता, जिसे हम लोग सुमेरिटन सिविलाइजेशन भी कहते हैं, जिसे हम लोग basically we call it the cradle of human civilization, कि यहाँ पे यस, यहाँ पे हमारी सिविलाइजेशन शुरू होती है। इसके साथ साथ आपको दुनिया की जो बड़ी बड़ी सिविलाइजेशंस मिलती है वो भी आपको कहाँ मिलती है, वो भी आपको मिलती है along the major rivers of the world. जैसे हमारा इजिप्शियन सिविलाइजेशन, ये कहाँ पे है, it is along the Nile river. जैसे हमारा इंडिया का Indus valley, Harappa Mohenjodaro, it is along the Indus valley civilization. China का civilization, it is along the Yangtze river.
सो, कुछ इसी तरीके से अगर आप मेजर सिविलाइजेशंस देखेंगे दुनिया के, तो they are along one major river. क्यों मेजर रिवर? बिकॉज सिविलाइजेशंस का जो बेस रहता है, किसी भी सिविलाइजेशन का जो बेस रहेगा वो रहेगा फूड सिक्योरिटी। अगर आप आपके आवाम को, अगर आप आपके लोगों को, आपके मासेस को खाना प्रोवाइड कर दे पा रहे हैं तो आपका सिविलाइजेशन बहुत सोवरेन रहता है, आपका सिविलाइजेशन सेल्फ सफिशिएंट रहता है। इसी वजह से जो भी आप मेजर सिविलाइजेशंस देखेंगे वो आपको एक बड़ी नदी के द्वारा, एक बड़ी water body, fresh water body के यहाँ पे आपको मिलेंगे। एंड यस, उनको आपको क्या लगेगा, you will require sea access. क्यों सी एक्सेस? क्यों? Because for trading. तो बड़ी बड़ी जितनी सिविलाइजेशंस रही हैं उनको ज्योग्राफी ने कैसे शेप किया है? उनको ज्योग्राफी ने कुछ इस तरीके से शेप किया है कि if they have a big river, if they have access to sea port, then उनका ट्रेड भी अच्छा, उनका कॉमर्स भी अच्छा, उनका एग्रीकल्चर भी अच्छा। इसी वजह से ये सारी सिविलाइजेशंस इतनी बड़ी बड़ी बन गई। ओके, तो सर क्या इसका हम लोग आज के तारीख में जो प्रेजेंटली चल रहा है, can we say something with regards to this कि हम लोग कोरिलेट कर पाए? आप ये जो बोल रहे हैं बड़ी बड़ी सभ्यता है, बड़ी बड़ी सिविलाइजेशन, तो चलिए आज के तारीख में भी मैं आपको इसको बहुत बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन कर देता हूँ। So all of you know guys, all of you know guys that presently Russia and Ukraine are engaged in a war. Okay, Russia and Ukraine presently war चल रहा है कि नहीं चल रहा है? ओके, सो ये जो वॉर चल रहा है गाइस, ये वॉर कौन से रीजन में चल रहा है आपको पता है? ये वॉर चल रहा है गाइस ये वाले रीजन में। So the war is being fought in this region. ये वाला जो रीजन है, ये रीजन में ये वॉर चल रहा है। एंड अगर आप इस रीजन को ध्यान से देखेंगे so guys this is the steppe region, this is the steppe region. Okay, steppes, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं? स्टेप्स। एंड स्टेप्स जो है guys, these are the temperate grasslands. ये क्या है? ये है temperate grasslands. These are the temperate grasslands. पूरे यूरोप का जो 30% व्हीट प्रोडक्शन है वो यहीं से जाता है। एंड डू यू नो ये जो स्टेपी रीजन था ये किसका बर्थ था? This was the birth of Slav race. जो रशिया की डोमिनेंट रेस है, जो यूएसएसआर की डोमिनेंट रेस है, स्लाव रेस, ये इसका बर्थ प्लेस है, द यूक्रेनियन स्टेप्स। सो आज के तारीख में आप ये जो वॉर देख रहे हैं ना, ये वॉर बेसिकली पता है किसके लिए है? ये वॉर बेसिकली दो ही चीजों के लिए चल रहा है। एक सबसे पहला ब्लैक सी का access, because if Russia gets Black Sea का complete access, it will control this complete part of the world trade. तो Russia will have an access to the Mediterranean Sea. And दूसरा, अगर आप न्यूज़ अफेयर्स, अभी अगर आप करंट अफेयर्स को फॉलो कर रहे हैं तो रशिया जो है, रशिया ने अभी रिसेंटली यहाँ पे जानबूझ के ग्रेन्स को चुरा लिया, जानबूझ के कुछ कुछ ग्रेन के गोडाउन्स को आग लगा दी। क्यों? बिकॉज रशिया नोज कि अगर आगे क्लाइमेट चेंज हो गया तो यही रीजन रशिया को ग्रेन सप्लाई कर सकता। तो रशिया ये जो इस रीजन पे सोवरेनिटी एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रही है, why? Number one, again because of food security, and number two guys, because of port access. तो अगर आप एक ज्योग्राफी का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव देखेंगे कि कैसे सिविलाइजेशन शेप हुए हैं, कैसे वो आगे बढ़े हैं, तो आपको प्रेजेंट डे कनेक्शन मिल जाएगा। एंड गाइस, बहुत पहले से, बहुत पहले से, पहले से in the sense that the time when it was the age of voyage expeditions, जब ये बोला गया कि अभी हम लोग डार्क एजेस से बाहर आ रहे हैं, अभी हम लोग क्या करेंगे, अभी we will try to roam the world, हम लोग अभी अलग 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 जगह पे जाएंगे, नए नए कल्चर्स को डॉक्यूमेंट करेंगे and slowly we will try to paint the picture of the world. ये कब शुरू हुआ? जब हमारा यूरोप जो है, ये यूरोप डार्क एजेस में से बाहर आने लगा। सो स्पेन से, पोर्तुगाल से, डच से, इंग्लैंड से सारे सेलर्स बाहर निकलने लगे and they starting to map the world. जैसे इंडिया में आए Vasco da Gama, so Vasco da Gama आए केप ऑफ गुड होप से, so he reached basically India. Okay, so ये सब क्यों हो रहा था? ओके, क्यों, वाई इंडिया? एंड ये जो पार्ट है, ये पार्ट क्यों आया पिक्चर में वर्ल्ड ट्रेड में? Why did this part come in the picture of world trade? इसका सिंपल जवाब है, इंडिया कैसी चिड़िया थी? इंडिया थी सोने की चिड़िया। आप बोलेंगे सर सोने की चिड़िया, क्या इंडिया के पास फिजिकल गोल्ड था इतना? अरे फिजिकल गोल्ड था ही, बट जो इंडिया एंड जो साउथ ईस्ट एशिया है, इनके पास ऐसी एक चीज थी जो इस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में थी ही नहीं, जो इस पार्ट ऑफ द वर्ल्ड में थी ही नहीं। वो कौन सी चीज थी? What was that thing that basically brought this part of the world into world trade? And that thing was spices. बिना स्पाइसेस के क्या होगा? आप स्पाइसेस क्यों डालते हैं आपके खाने में? सर हम तो स्पाइसेस स्वाद के लिए डालते हैं, वी पुट स्पाइसेस ताकि खाने में स्वाद आ जाए। अरे बट स्पाइसेस खाली स्वाद के लिए नहीं डाले जाते हैं, स्पाइसेस डाले जाते हैं खाने की शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए। You also put in spices for what? To increase the shelf.
To increase the shelf life of foods too. Okay, so जब आप शेल्फ लाइफ बढ़ाएंगे फूड्स की, okay, when you will increase the shelf life of foods, तो क्या होगा? अगर आपके, आपके एरिया में बहुत ज़्यादा ठंडी, बहुत ज़्यादा गर्मी आ गई, तब भी आपका फूड जो रहेगा वो कैसा रहेगा? प्रिजर्व्ड रहेगा। इसी वजह से यूरोपियन लोगों ने क्या किया, यूरोपियन लोगों ने इन एरियाज को एक्सप्लोर करना शुरू किया। क्यों? Because in areas में क्या था, this was the land of the spices, turmeric, cardamom, pepper, है ना, then you have clove. Okay, so ये सारे स्पाइसेस का ट्रेड होना शुरू हुआ। ओके, सो ये स्पाइसेस का ट्रेड धीरे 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 किस में कन्वर्ट हो गया? ये स्पाइसेस का ट्रेड कन्वर्ट हो गया ड्रेन ऑफ वेल्थ में। फिर ड्रेन ऑफ वेल्थ किस में कन्वर्ट हो गई? It converted into basically the rule of Britishers, the colonising phase, imperialism. So मेरा कहने का मतलब ये है कि इस वक्त की जो वर्ल्ड हिस्ट्री थी ये भी किस वजह से डोमिनेंट थी? Because of the crops which were grown. Crops किससे लिंक्ड है? ज्योग्राफी से। Because ये सारे क्रॉप्स को अगर आपको ग्रो करना है तो क्या आप उन्हें यूरोप में ग्रो कर पाएंगे? आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। सो क्रॉप, अगर आपको ये क्रॉप्स आपको खाली साउथ ईस्ट एशिया में मिल रहे हैं, आपको coffee and tea plantations predominantly कहाँ पे मिलेंगे? You will find them in the tropical latitudes, you will find them in the mountainous regions. So इसी वजह से पुराने जमाने में ट्रेड बिगैन, ट्रेड के साथ साथ drain of wealth, colonialism, imperialism, mercantilism, ये सारी फिलोसफीज, ये सारे इज्म्स, आइडियोलॉजीज आने लगी। सर आपने तो ये बता दिया, आज के तारीख में बताइएगा कि सर आप तो ये सारा हिस्ट्रिकल एंगल बता रहे हैं ज्योग्राफी का कि ये तो रिसोर्स बेस्ड है, रिसोर्स बेस्ड से ये सारी चीजें हुई, आज के तारीख में हम लोग इसका क्या करें? What should we do this in present day context? How can we use this knowledge and make our today's thinking independent, कि कैसे हम लोग जमाने से दो कदम आगे चलें। तो चलिए ये भी बात मैं आपको बता देता हूँ। तो ये सोच के ना गाइज आपकी, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि देखिए कैसे दुनिया चलती है, ठीक है। So it's a, it's a game of basically money, ठीक है। कोई भी बड़ी जब कंट्री होती है, कोई भी बड़ी जब इकोनॉमी होती है, वो इकोनॉमी तभी बड़ी होती है जब उसके पास पैसा होता है। Because economy and the vastness, the greatness of the empire goes hand in hand. Okay, so आपको ये बात बहुत ध्यान में रखनी पड़ेगी कि जितनी ज्यादा आपकी बड़ी इकोनॉमी, उतना बड़ा आपका रुतबा, उतना बड़ा आपका स्टेटस। एंड इकोनॉमी कहां से आएगी? From where you will get the economy? Economy will always come from resources. What resources that you have? Okay, so these resources can be the natural resources that you have.
ओके, आपके पास नेचर के कौन से कौन से रिसोर्सेस है वो वाले, आपके पास आपके देश का सोशल कैपिटल कैसा है, how is your social capital, okay, how are your human resources, आपके देश की जनता कैसी है, इससे भी आपके देश का क्या रहेगा रुतबा, आपके देश की प्रोग्रेस डिपेंड करेगी। तो चलिए, जो लॉजिक मैंने आपको अभी बताया कि देखिए कैसे ज्योग्राफी ने, कैसे कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स ने खींच लाया पूरे यूरोप को अपने यहाँ पे, खींच लाया पूरे ट्रेड को अपने यहाँ पे, and that resulted into us getting what, getting colonised. जो हम और आप आज आज़ादी का महोत्सव बना रहे हैं, ये सब शुरू किस वजह से हुआ? ये सब शुरू हुआ स्पाइसेस के ट्रेड से, आगे रिसोर्सेस से। सो, क्या आज के तारीख में ऐसा कोई रिसोर्स है जिससे आगे जाके कुछ चीजें बदल सकती है? जी हाँ। तो आप सबको अभी पता होगा कि हम सब लोग अभी इलेक्ट्रिफिकेशन पे बहुत ज़्यादा जोर दे रहे हैं। हमें इलेक्ट्रिक कार्स बनानी है, ओके, हमें बैटरी स्टोरेजेस बनानी है। जैसे हम लोग बेसिकली हम लोग अगर विंड, विंड मिल सेटअप कर रहे हैं तो विंड मिल की एनर्जी जो भी बनती है, सोलार फार्म्स की जो भी एनर्जी बनती है, उसे स्टोर करने के लिए हमें बैटरीज लगेगी। आप सब लोग इंक्लूडिंग मी, हम सब लोग अभी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यूज करते हैं बहुत ही ज़्यादा इंटेंसिटी से, तो बट नेचुरली इनमें भी बैटरीज लगेगी। गाइज, जो हम ये बैटरीज बोल रहे हैं कोई भी इलेक्ट्रिक ग्रिड की, ये बैटरीज किससे बनती है? लिथियम आयन से। लिथियम आयन की बैटरीज रहती है। लिथियम जो है guys, lithium is a rare earth element. Okay, rare earth means ये आपको हर जगह नहीं मिलेगा, ये आपको बहुत ही कम जगहों पे मिलेगा दुनिया में। एंड ये आपको मिलता कहाँ पे है? ये आपको मिलता है नॉर्मली शील्ड रीजन्स। तो अगर आप लिथियम देखेंगे कि लिथियम के, कोबाल्ट के, बिकॉज कोबाल्ट भी बहुत रेयर अर्थ एलिमेंट है जो हमें मिलता है, सो इनके रिसोर्सेस एट प्रेजेंट कहाँ कहाँ पे? At present they are in Africa, at present they are in South America. तो यहाँ पे आपको ये सारे रिसोर्सेस अभी मिल रहे हैं लिथियम एंड कोबाल्ट के। सबसे ज्यादा lithium and South America and Africa, Central Africa and Chile and Argentina, यहाँ पे आपको सबसे ज्यादा रिसोर्सेस मिल रहे हैं फिलहाल लिथियम कोबाल्ट के। And recently guys, recently what has been discovered is that in Afghanistan too, okay, यहाँ पे पामिर्स में, here you have a mountain range called as Pamirs, and India में कश्मीर में भी आपको बेसिकली लिथियम रिजर्व्स मिले हैं अभी फिलहाल। So now if you see the present geopolitical stance कि ये क्या चल रहा है, यहाँ पे सबसे ज्यादा जियोपॉलिटिकली हो क्या रहा है। सो, When USA left Afghanistan, जब यूएसए ने अफगानिस्तान को छोड़ दिया तो सबसे पहली कंट्री जो अफगानिस्तान के साथ आई वो कौन सी कंट्री थी? China. China was the first country which came in hand with Afghanistan. क्यों? Because China को पता था कि यहाँ पे क्या है, लिथियम रिजर्व है। China is a country which is investing heavily in greening of economy. So इसी वजह से यहाँ पे चाइना क्या कर रही है, चाइना अभी अफगानिस्तान के साथ अपने रिश्ते बढ़ाएगी। क्यों बढ़ाएगी? Because उन्हें पता है resources, it's all about resources. तो China increasing its stance in this region of Asia, तकलीफ किसे होने वाली है? हमें। तो आ गया कि नहीं आ गया geopolitical pressure. China is investing heavily in Africa. China बहुत ज्यादा अफ्रीका में इन्वेस्ट कर रहा है हेवीली। क्यों? Under the Belt and Road Initiative. क्यों? Because China knows कि जितने भी मिनरल्स हैं, जितने भी रेयर एलिमेंट्स हैं, ये कहाँ पे मिलेंगे हमें? अफ्रीका में। Africa, you know guys, Africa is called as dark continent. देखिए इसमें भी ज्योग्राफी ही इन्वॉल्व है। क्यों अफ्रीका को हम लोग डार्क कॉन्टिनेंट कहते हैं? चलिए ये भी मैं आपसे डिस्कस कर लेता हूं। Why do we call Africa as dark continent? Africa को हम लोग डार्क कॉन्टिनेंट क्यों कहते हैं? ओके, इसके लिए भी ज्योग्राफी ही रिस्पॉन्सिबल है। कैसे? Because अगर आप अफ्रीका को देखेंगे सो पूरा का पूरा अफ्रीका जो है एक्सेप्ट the coastal plains, तो ये जो पूरा अफ्रीका है except the coastal plains, it's a plateau, it's a plateau. ये समतल जमीन नहीं है, ये उठी हुई जमीन है। इस वजह से अफ्रीका के अंदर जाना बहुत मुश्किल है। आप बोट से, आप रोड से अंदर नहीं जा सकते हैं। खाली जो कोस्टल प्लेन्स है अफ्रीका के, यहाँ पे बेसिकली आपको समतल जमीन मिलती है, you find plains. Rest of the Africa is an uplifted plateau. इसी वजह से अफ्रीका जो है ये majority of its history explored ही नहीं था। एंड अभी जब अफ्रीका का एक्सप्लोरेशन हो रहा है तो exploration of Africa is resulting into what? It is resulting into exploitation of Africa. आप बोलेंगे कि सर कैसे? एक तो आ रहा है यहां से China, and after the Russia Ukraine war entire European countries are going into Central Africa. क्यों? Because Russia ने क्या कर दिया? नेचुरल गैस का सप्लाई रोक दिया। नेचुरल गैस का सप्लाई अगर रोक दिया तो यूरोप को एनर्जी कहां से मिलेगी? So now Europe is going for Central Africa, खास तौर से कॉन्गो के लिए, खास तौर से कॉन्गो के लिए। क्यों? Why for Congo? Because Congo के पास क्या है? कोयला। So the tropical rain forest, sorry, the equatorial rain forest of Congo are now being cleared for what? So as to supply coal to Europe. So as to supply coal to Europe. So guys, ये है कि नहीं है मॉडर्न कॉलोनियलिज्म 2.0?
सो गाइस, मेरे कहने का आपको मतलब ये है कि अगर आप समझ पाएंगे कैसे ज्योग्राफी, कैसे रिसोर्सेस, कैसे सी एक्सेस डिफाइन करते हैं आज के जियोपॉलिटिक्स को, तो you will be better able to understand कि how the work the world is actually functioning, कि कैसे जो अंडरपिनिंग चल रहे हैं, कैसे जो अंडर करंट चल रहे हैं दुनिया में, वो कैसे ऑपरेट करते हैं। चलिए, ये तो हो गए थोड़े से ऐसे एग्जाम्पल्स जो बहुत सारे लोगों को पता होते हैं। Now let me try to give you one और टू एग्जाम्पल्स, ऐसे एग्जाम्पल्स जो अभी रिसेंटली हुए बट वो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं है, they are not that much in news, but again but again what is happening कि ये दो एग्जाम्पल्स जस्टिफाई करेंगे कि yes, geography is everything, and if you understand the geography of place you can very well get connected with the place. तो चलिए, अभी बहुत ही रिसेंट डेवलपमेंट हुई है यहाँ पे, okay, this part of Africa. So this is where you have Niger. So recently the president of Niger has been assassinated, ठीक है। एंड यहाँ पे बेसिकली अभी जो टेररिस्ट आउटफिट्स है, ये टेररिस्ट आउटफिट्स यहाँ पे ग्रो कर रही है। एंड डू यू नो कि यहाँ पे इंटरेस्ट किसका है? यहाँ पे इंटरेस्ट फिर से फ्रांस का है, फिर से यूएसए का है। आप बोलेंगे कि सर यहाँ पे क्या कर रही है फ्रांस, यहाँ पे क्या कर रही है USA? So guys, you will be shocked to hear this, you will be shocked, extremely shocked to hear this कि फ्रांस का जो मेजर यूरेनियम सप्लाई है, जो दुनिया का लगभग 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 दस टक्का एंड फ्रांस का लगभग तीस टक्का, ten percent of the world's reserves of uranium and around thirty to fifty percent of exports to France of uranium, they come from Niger. They come from Niger. Uranium की बात कर रहा हूं मैं, they come from Niger. तो इसलिए अभी देखिएगा यहाँ पे आपको वेस्टेड इंटरेस्ट मिलेंगे किसके, यूरोपियन कंट्रीज के एंड यूएसए के। तो see how resource, how resource like the terrorist outfits, उन्हें भी पता है कि यहाँ पे यूरेनियम है तो यहाँ पे पैसा तो है ही है। Ultimately it is all about what, it is all about endowment. आपके पास कितने रिसोर्सेस है, आपके पास सोशल कैपिटल कैसा है, उससे आपकी कंट्री की फ्यूचर डिफाइंड होगी। सो ये हो गया बहुत कॉमन, बहुत ही रिसेंट एंड बहुत ही एक्सट्रीमली सेंसिटिव एग्जाम्पल, अभी लास्ट वीक के डेवलपमेंट है, ये एक डेवलपमेंट हो गई। And now let me take you to Japan. Okay, let me take you all to Japan. Sir ये तो रिसोर्सेस, ये तो आपने ज्योग्राफी, ये सारे बहुत बड़े बड़े एग्जाम्पल बता दीजिए। Okay, now please please give me an example.
Please give me an example कि ह्यूमन कैपिटल से हम लोग कैसे कर सकते हैं, how we can correlate human capital with development of a country. ठीक है, सो मैं आपके साथ एक बहुत ही शॉकिंग स्टैटिस्टिक डिक्लेयर, uh, डिस्कस करना चाहूँगा कि recently if you see Japan, तो जापान में अभी जो पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट है वो नेगेटिव चल रहा है। जापान में जो पॉपुलेशन का मीडियन एज ग्रुप है, यानी एवरेज एज ऑफ पॉपुलेशन, वो लगभग 48 तक पहुँच चुका है। तो average population of Japan is now 48 years old. कितना? 48 years old. And today if you go to Japan, Japan एक ऐसी कंट्री थी जो एपिटोम थी किसकी? हार्डवर्क की, जो एपिटोम थी बेसिकली वर्ल्ड की डेवलपमेंट की। Japan was suppose to replace USA as number 1 economy, but अभी हो क्या गया? What has happened actually in Japan is that कि यहाँ पे technological interventions in human life, यहाँ पे टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा इंसान के लाइफ में आ चुकी है कि here people are getting disconnected with each and every one. तो यहाँ पे हो क्या रहा है बेसिकली, यहाँ पे जो अभी सोशल कैपिटल की बिल्डिंग होनी चाहिए, ये बिल्डिंग हो नहीं रही है। This is not actually happening in Japan. तो यहाँ पे पॉपुलेशन नंबर जो है ये अभी घटते जा रहे हैं, नेगेटिव ग्रोथ रेट, पॉजिटिव ग्रोथ रेट हो नहीं रहा है। सो जापान जो है now it is on the extreme end. हम तो अभी basically now we are moving into developed category. Japan तो डेवलप्ड के आखिर के स्टेज पे आ चुका है कि डेवलपमेंट इतनी हो चुकी है, इतना ज्यादा टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन हो चुका है कि यहाँ पे अभी पॉपुलेशन बेसिकली एक में के साथ कनेक्ट करना भूल गई है। They have stopped basically increasing their numbers and now the Japanese economy is going into the shambles. So मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप पॉपुलेशन डेमोग्राफिक समझ पाएँगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो you can predict the same for our country too, कि हमारे कंट्री में हमें कैसी डेवलपमेंट चाहिए। क्या हमें डेवलपमेंट खाली नंबर फोकस चाहिए, क्या हमें डेवलपमेंट खाली आउटकम फोकस चाहिए, या हमें डेवलपमेंट इंक्लूसिव चाहिए। तो आप वैसे जापान के एग्जाम्पल लीजिए, वैसे आप साउथ कोरिया का भी एग्जाम्पल लीजिए। साउथ कोरिया की भी पॉपुलेशन अभी नेगेटिव ग्रोथ रेट रिकॉर्ड करना शुरू करते रही है। क्यों? Because of intense technological intervention. So guys, I am summarizing my lecture with very beautiful thought, with very beautiful thought that if you understand कि कैसे वर्ल्ड की ज्योग्राफी इम्पैक्ट करती है historically, present day, in terms of resources, in terms of population demographics, in terms of trade, in terms of security, in terms of maritime access, so आप समझ पाएँगे कि आप बेसिकली इस दुनिया में कहाँ प्लेस्ड हो, इंडिया को चैलेंजेस क्या-क्या है, and you as future civil servants of India आपको कहाँ कहाँ पे काम करना पड़ने वाला है इंडिया के लिए। Because me as a faculty at StudyIQ IAS and the entire organization of StudyIQ IAS, हम यही चाहेंगे कि बेटा आप सब लोग इंडिया के फ्यूचर सिविल सर्वेंट ऐसे बनिए कि जो इंडिया का नाम रोशन कर रहे हैं, because this is the time when India needs you. So guys, on this Independence Day, I genuinely pray that each and every one of you will start your journey with us. Each and every one of you will become independent by thought. आप आपके सोच से आज़ाद होंगे। एंड एंड करने से पहले मैं आपके साथ और एक चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि आप सब लोग मेरे साथ, all of you can connect with me on Telegram. Okay, I have a open group on Telegram called as Geography by Pritesh Maturkar. ये मेरा ओपन ग्रुप है टेलीग्राम पे, इसे सर्च करने के लिए आप बस at geography by Pritesh search कीजिएगा, तो आपको इस ग्रुप की डिटेल्स मिल जाएगी। एट जैसे ही सर्च करेंगे, एंड ग्रुप है ये, तो it's a discussion platform. So normally इसमें बच्चे ही बच्चों के डाउट्स आंसर कर देते हैं, एंड अगर डाउट्स आंसर नहीं हो पाते हैं then I step in. Okay, तो मैं आशा करता हूँ कि इस लेक्चर के बाद आपको एक मोटिवेशन मिला होगा, आपको एक जज्बा मिला होगा कि जी हाँ सर, अभी हम सोच से भी आज़ाद होंगे एंड हम अभी ज्योग्राफी मन लगा के पढ़ेंगे। Okay, so on the behalf of StudyIQ IAS, wish you all a very very happy Independence Day. Be independent by thought. Now is the time that you take off your wings and fathom the horizons of the sky. आप अभी पूरे आसमान को उलंघ रहे हो। Okay, so until next time guys, please take good care of yourself. Adios amigos. Thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।